एक, दो, तीन, चार। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। Aaj Ki Is Video Me हम आपको बताने वाले हैं कि Tenda Wifi Ka Password Change कैसे करें। अगर आपके भी घर में टेंडा का राउटर लगा है, वाईफाई लगा है और आप उसका पासवर्ड बदलना चाहते हैं तो कैसे बदलें, आइए जानते हैं। ये काम आप अपने मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर तीनों में से किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। बस ध्यान रखना है आपका नेट, आपका वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए आपके उस डिवाइस में। यहाँ पे आपको कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है या गूगल ओपन कर लेना है। मैंने गूगल क्रोम कर ओपन करा है एग्जांपल के लिए। यहाँ पे आपको टाइप करना है one nine two point one six eight point zero point one. ये टेंडा का लॉगिन कोड है, इसे ध्यान से यहाँ पे देख लीजिए और एंटर कर दीजिए। आपके पास टेंडा का लॉगिन कोड आ जाएगा, ऐसा पेज आ जाएगा। अगर आपने पासवर्ड लगा रखा है यहाँ पे लॉगिन पेज पे तो पासवर्ड मांगेगा, अगर आपने पासवर्ड नहीं लगा रखा तो डायरेक्ट लॉगिन हो जाएगा। मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ जो मैंने लगा रखा है, मुझे याद है, और एंटर करता हूँ। मेरा ये पेज खुल चुका है, आपके पास भी ऐसा पेज आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा वायरलेस सेटिंग्स, इस पर क्लिक करना है और आपको मिलेगा यहाँ पे वाईफाई का पासवर्ड। यहाँ से आप इसे अलाउ कर सकते हो, देख सकते हो कि क्या है पासवर्ड। अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे आपको इसे हटाना है और नया पासवर्ड डालना है। ध्यान रखिएगा पासवर्ड कम से कम आठ नंबर का होना चाहिए। मैं करता हूँ यहाँ पे V I K A S V E R M A, मैंने अपना नाम रखा है, आप कुछ भी रख सकते हैं, हार्ड पासवर्ड रख सकते हैं। मैंने विकास वर्मा एंटर करा है जो कि पूरा स्मॉल लेटर्स में है। ओके करते हैं और ओके करते हैं। ध्यान रखिएगा आपका वाईफाई डिस्कनेक्ट हो जाएगा आपके मोबाइल में से अगर आपने कनेक्ट कर रखा है तो। और मेरा वाईफाई का पासवर्ड बदल चुका है। यहाँ पे अब आपको दिखाता हूँ, मैं स्टेटस पे जाके दिखाता हूँ। देख सकते हो मेरा मोबाइल कनेक्ट था, यहाँ पे पहले दो दिखा रहा था, अब यहाँ पे दोबारा से दो आ चुका है। तो शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।